तो दोस्तों अभी अभी उडपी से निकल रहे हम लोग और सिधा जाएंगे अभी मैंगलोर और यहां से सिधा मैंगलोर के लिए निकल जाएंगे तो सर ने बोथ हेल्प किये कल अमरा टैरीफ 10% डिस्काउंट दिया है तो अभी रिकमेंड इस उडपी रेसिदेंस से रूम्स और क्लीन थोड़ा प्रोफेशनल यह ओल्ड है जो होटल है ना थोड़ा ओल्ड है तो आपको है ना ओल्ड तरीके का कुछ बटन संद अल एवरितिंग मिलेगा आपको तो अच्छा है आओ यहां पर और अच्छे सबको डिस्काउंट भी दे देंगे तो निकलते ह तो इसमी है अब ही मैंगलोर के तरफ है कि मैंगलोर से सिर्फ हम लोग है 20 किलोमेटर दूर और यास लगी थी बहुत जादा नारियल पानी पी लेते हैं दो टाइप के नारियल पानी अब देख सकते हैं और यह कुछ पीला रंगे थोड़ा इसा पीला रंगे इसा दीख रहा है यह नॉर्मल वाला लिया जो अपने अब यह थोड़ा एक दम रॉल लगता है और वह थोड़ा मीठा है पानी उसमें और ज्यादा इतना ही डिफरेंस है बाकी नारियल तो नारियल है अब यह अधाना इसमें मलाई भी मिलता है तो उसको मलाई के लिए फिर पानी पीने के बाद रूप काट देते फिर उसके ब कास्ते बाद करना झांड़ यह बीच शेटी लंचोम एन अल्टिमेटली वीच मंगलोग अभी शेटी लंचोम में खाना-khanे जारहा है मठली फ्राइब देखें कि कौन सी कौन से मिल की है आप यह बीचे लंचोम इसके बाद हम रूम देखेंगे लफिलाल शेटी लंचोम में खाना-kha था है यह भी अधिर रिष्टोर अरंट है तो इसी में बैठने जारहा है विकास थोड़ी सी गर्मी लग रही है है और इस प्रविच ज़िशेज नहीं यहां पर देखेंगे जिए जोड़े सकते हूं जोड़े चिकन घी रोस्त है तो बहुत ज्यादा फेमोस है यहां है कि यह हम ट्राइब करेंगे जरूर आज बाकि फिश आइटम भी ट्राइब करेंगे लिस्ट में देखके तो अब हमने एक फिश थाली जो स्पेशल से पूर था लिए वो मगई आपको इसमें एक नेरदोसा मिल जाता है फिर शेल फिश में जाता है फिर इस सिल्बर फिश मिल जाती है इस सामबार और एक वेज सबजी और यह चोटे जो प्राउंस होते हैं उनकी चटनी जैसे होत और ग्रेवी फिश है और यहां पर घी रोस मगया जो इंका जाला फेमस है तो यह घी रोस आप देख सकते हो पूरा मसाला में एक दम दुबा खा के बताएंगे इसको कैसा रहता कैसा नहीं यहां पर नीर दोसा है नीर दोसा आलेट रिफ्रेश करने को देख सकते हो चिकन और इसमें लगाऊँवा मसाला कि गी रोस मसाला है और तो मस लग रहा है तोड़ा स्पाइसी है और गी में पूरा रोस्ट के हुआ इसके साथ आप नीर दोसा ट्राइ करिए यह नीर दोसा का कोई टेस्ट नहीं होता इतना जादा स्ट्रॉंग तो इसका जो टेस्ट है वो डॉमिनेंटली आपको फील करने मिलेगा हर एक बाइट में अलग टेस्ट आ रहा हर इक बाइट में इसा और खाने का मन कर रहा है त इतना कोई खास नहीं है मसाला नहीं सिंपल तरीके से दे दिये जो छोटे प्राउंस आते हैं वो अचार तो इनकी स्पेशालिटी है नीर दोसा सिंपल है कि सांबार भी अच्छा है और यह जो फिश है इसको सिल्वर फिश बोलते हैं लोग तो बहुत ही जाद आच्छी तरीके से इन्होंने कुप भी की और रवा फ्राई की मस्त दों और यहां पर है सुर्मई तो सुर्मई भी जो घी रोस्ट है वैसी बनाई है यह जो घी मसाला को कैसे भरा इसके अंदर तो आपको इसमें राइस मिल जाता फिर आपको फिश करी मिल जाती है जो की सिलबर फिशह और यहां पर वेज सब्सभी मिल जाती है फिर थोड़ी से दालं टाइप सब्सक्राइब यह नॉर्मल थाली यहां पैमेलती 80-90 रुपीश की खाना मतलब हाड मतलब बता दिया कि जो शेटी होते हैं वाई यह रुनिंग इस बिजनेस होटल इंडस्ट्री बेरी वैल इनका फूट कॉलिटी पे बहुत जादा ध्यान होता है और फिश और इस चीजों में इनका बहुत ही जादा पकड़ है अच्छी टेस्ट है और चिकन गी र असल है ना एक बार ट्राइ करो गुड़ पी वह भी आपको अच्छा ही लगेगा और मुझे परस्नल ही अगर मैं दोनों अगर मुझे खाने मिले और एक चूस करना पड़ा तो मैं फिश फैक्टरी का चूस करूंगा विकॉस वह और थोड़ा सोबर और थोड़ा और एडि जो सिल्वर फिश और प्रॉंज करी भी था उसमें जो करी का जो टेस्ट हा वो सेम था से फिश डिफरेंट था पर एक एक एक्सपीरियंस के लिए खाने के लिए बहुत ही जादा अच्छा है तो गुडिवनिंग गाईज होटेल चेकिंग हो गया है पिछे देख सकते होटेल के लोबी में हूँ है और अभी फिलाल हम लोग जा रहा है आइस क्रीम काने जो गड़बन ही हाथी बहुत जाता फेमस है आइडल काफे में मिलती है वो तो वही पर जारे है आभी फिलाल औ और उसके बाद हम लोग मशली रेस्टोरेंट जाएंगे अब सीनाइज है कि हम लोग है ना शेटी लंच हों में जो दबा के खाए उसमें फुल टाइट होगा है तो अभी थोड़ा चलेंगे थोड़ा उसको सेटल होने देंगे तो उसके बाद फिर थोड़ी भूप लगन कि व्याइज अभी आईडियल काफे आगये अब पाच-दस मिट का वक कर सिफ होटल से अब पीछे मेरे देख इसे अब यहाँ पर जाके देखते हैं आईडियल काफे में कैसा गडबड बिलता है गडबड आइस्क्रीम का नाम है तो ठाके देखते हैं अंदर जाके कि यहां पर टेक अवे काउंटर भी है और जस्ट टेक अवे काउंटर से ना राइट एंसाइड में अंदर रेस्टोरेंट भी बड़ा यह दो टेश प्रैम में महाई है यह गडबड और यह दिलकुष में आपको है ना फ्रूट केरलाइस मिलेंगे और उपर ड्राइफ रू एकर प्रूट प्रूट एको ड्री ऐकेस और है प्रूट इसमें आपको काउद् इभर択वे वर फञवयों कि लगड़ी थे कुरीक में प्रूट चाफalloम प्रंवा टेस्ट जूटिक ऐसा वाला ना अलग-जाएवरे मैट्वक्वारी और रिक जले काईड उद्टा आ है त बटर स्कॉर्स टाइप टीस्ट आरा है इसे बिलकुल मतलब है इसको प्राइ कोरो मीठा जैसा ची वैसा है जादा मीठा बिलकुल भी नगी है अपर मीठा है तो बिलकुल पसंद आएगा या यह यह भी गडबड सेम ही आइस्क्रीम है बट इसको पालूदा के टाइब में ब अपर्या करbles आए तो बट लुग सुछति कर dzi दूंध का अईसक्रीम बनाने का चाह क्लेवर है अधेंटिक फ्लेवर है अच्तिक 이ंट कि आएपने कि और मैसर भी खौनेस थे ौ किने वोलिख करायार है इस बारिशेका कर दो कर दो कि पूछ लेते हैं कैसा है कैसा है मजा निया आइस डाल के दिया है वह थेले का गोला लग रहा हुँ दोस्तों गड़ोबढ़ खाली दिलकुष खालिया और मैंगो पल भी पी लिया अभी जा रहे मचली पूरा टाइट है फिर भी इच्छा बहुत है मचली जाने की तो अब यह आप फिछे देख सकते हो आइडियल कैफे निकल रहा है और पित और मैं अभी निकल रहा हूं डिरेक्ली मचली कैफे के होंगा टिप लो या फिर आप हमको बेकुफ समझो बट हमरे लिए तो यह वर्क होता है हम लोग कभी भी होटे लेना डिरेक्ली बुक नहीं करते विकॉस होता क्या है और तीन-चार बार हो चुका है हमरे साथ कि सम्वर अगर हमने बुकिंग कर लिए तो वहां पेना हमको अधन नहीं आता पैसे बेस्ट हो जाते फिर वैसा होता साटिस्फेक्शन नहीं मिरता तो हम लोग ने क्या किये और फिर जाके वहां पर होटल देखेंगे और पीचे जो साई पहले सब देख रहे हो ना यहाँ पर भी आया थे हम यहां पर यहां पर आज पूरा सोल्ड आउट यहां पर गए थे फिर दोशन पल्स गए थे वह भी सोल्ड आउट था तो फिर हम लोग ने घुमके दूसर होटल गया है वहां पर मिले हमें और वह ग्रैंड प्लाजा गर के नाम है उस होटल का अच्छी रूम से बालकनी तो वहां स्ताराम से वहां सब्सक्राइब डाइब अब जारे है मचली मचली खालने जारे मचली में मचली रेस्टोरान में तो जाके देखते अभी का कैसा रहता वहां पर तो हम लोग यहां पर मश्ली रेस्टराइट पोज गये और यह वन आप दो फेमस रेस्टराइट मंगलर गा इस्पेशली फर सीफोर्ट वो दोस्तों यह मेनू है मश्ली रेस्टराइट का और यहां पर प्रॉंस कोई भी थेश लेला आप स्कार्टर में और वो अपको पेंगे हैं मुरू कल और सोले फिश ट्राइंगे हमने और सिल्वर फिश रेस्टराइए बुटाइ अभी ट्राइक करने वालए साडिन साडिन तो वैसे हम मैं पहले खा चुगा हूं और लेडी फिश भी में खा जुगा हूं पर पॉंप्रेट भी हमने खा लिया है और तो मेन कोर्स में फिर आपको फिश करी मेल बेज करी मेल फिर दम बिर्यानी इनके पास बट जो मिलेंगे न वो पॉलिटी पोड मेलेगा और अगर आप फिश में गीरोस लेते हो तो आपको तुड़ा एक सा चाहज पे करना पड़ेगा 5% उसमा टायर साथा तो इस इस दो डिसको फिश मंगाई जो की रेट स्नैपर है बिग आयरेट स्नैपर बिगाइस नेपर भी उसे बोल सकते हैं और यहां पर पूली मुंची तो बताइए मतलब यह साडीन्स में आती और नीडोसा मिल जाता है तो मैंने थोड़ा ना ग्रेवी पर रिसर्च कि थोड़ा इसे डाइसेक किया और आपको इसमें स्ट्रॉंग टेस्ट ना करी लिम्स का मिल जाता है और टोमेटो और ओनियन और टोमेटो ने करमलाइज करके अफिर ऐसा समझ लो कि आप उनको थोड़ा करके रखाया तो आपको खाने में भी बहुत आसानी होती थोड़ा सा अगर आप चबाव के ना उनको एक दो ऐसे पिगल लेंगे और उपर से इसमें मसाले भी है ना थोड़े एकदम माइनूटली पीसे नहीं है तो आप देख सकतो कितनी थिक ग्रेवी है और यह है वो साइडिन्स के जो ओईल होते हैं अगर आप यहां पर आते होना तो पुरी मंची बिल्कुल ट्राय करना विकोज यह इधर का लोकल डिश है और तो और यहां पर घीरोस लो या फिर आप दवा फ्राय लो आपको कुछ भी लो बड़ अच्छे ही मिलेगा तो यह जो हम लोग था इसको कुंपर कर रहे थे तो फिस फेक्टरी में तो मसाला मिलता है यहां पर फिक्र मशय करते हैं आपको घर के जैसा तो वैसी यह एक सिटिंगंग है और यहां पर सिटिंग एक सविस्त जो यहां कि टेस्ट है वह यहां पर मिली और ऐसी हम लोग है ना हमारा ट्रिपी इस बेसेस पे कि हम स्पेशल वहाँ के प्लेसेस पे घूमें और फिर वहाँ के जो लोकल डीचेस है लोकल कुजिन है उसको ट्राइ करें तो यहां पर आके मशली में आके हम वही मिला है जो मैंगलोर की टेस्ट है मुझे समझ आए कि मै मैंगलोर की टेस्ट क्या है और मैंगलोर में अगर आते हो तो यहां पर मशली जरूर आओ यहां पर पार्किंग के लिए आपको जगह मिल जाती है एक्चुली कर यह मेरे को लगता किसी बंदे का है ना अपना खुट का घरी है जिसको इस ने अपने रेस्टराण में कर दि यहां पर पूरा आज के लिए बुखता और इसी लेन में सामने की तरफ मचली है यह भी आज फुल था यह होटल देखो क्लॉक टावर की शेपना पूरा बनाया मस्त अर्किटेक्ट्चर है इसका यहां पर घी रोस बहुत ज्यादा फेमाज है जो जिस भी होटल में जाओं वहां पर घी रोस्त का उप्शन मिल जाता है तो अच्छा गासा वॉक ले रहे हैं अभी जो पीछे दिख रहा है आपको कि एक्चुली सिटी सेंटर करके यहां प पर फटा फट पर चलके रूम पे जाते हैं रात के नाइन थर्टी भी नहीं हुए और में सिटी है एक्चुली में सिटी के एकड़म सेंटर में हम लोग और पुरी दुकाने क्लोज हो गई और देखो रस्ते पर कुछ नहीं दिख रहा आपको मतलब ऐसा सीन है ना आज का दिन रखते इतना ही मचली बट मेरे लिए तो फेवरेट मेरा मचली रहेगा विकाज जो उसका अथेंटिक टेस्ट था लोकल फुट टेस्ट तो वह एकडम मतलब बूलू तो बाप फोट था बाप मतलब अगर अगर आप नॉन वेज्ट लवर्स हो तो मैंगलोर आ ट्रकर 253 के असपास ही मैंने लंच किया तो लेट लंच किया ता ओपर से फिर वापस घटवडबण खाने चला गया मैं 5-9 बजए के असपास और फिर यह फिश्ट तो मचली गाया तो मृष खा लिए हाप पर मैंने चाईन खाई और जस मुझे टेस्ट देखना था कि कैसे मसाले यूज करते और कैसा करी का टेस्ट होता है जो अगला व्लॉग आने वाला है वह मधिकरी का कुर्ग का तो अब बीच और जो समुंदर का सफर है वह एंड होगा और सीधा हम लोग निकलेंगे पहाड़ों की तरफ और पहाड़ों की तरफ जब निकलेंगे तो जो वाद पर दिखा दूगा और मैं भी देखूंगा उसे नजए करूंगा तो मिलते हैं कल